Hello everyone, IITian trader family में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं एक 8 October के लिए बेस्ट 5 Intraday Trading के Stocks के लिस्ट, जिनके अंदर मैं डिस्कस करूंगा कि आपको एंट्री कहां पे करनी चाहिए, टारगेट क्या लगा के रखना चाहिए और स्टॉप लॉस क्या बनेगा। मैं सेबी रजिस्टर्ड एडवाइजर नहीं हूं, तो आपको खुद से रिसर्च करनी है और फिर ही आपको किसी प्रकार का ट्रेड है वो प्लान करना है। अब चलते हैं और आगे बढ़ते हैं, लेकिन अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लो, साथ में बेल आइकन का बटन भी प्रेस कर लो। टेलीग्राम चैनल एंड जो व्हाट्सएप ग्रुप है दोनों का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जाकर के आप ज्वाइन कर सकते हो, क्योंकि वहां पे आपको सभी प्रकार की अपडेट भी मिलती है और साथ में आप हमसे अपने ट्रेड के बारे में डिस्कस भी कर सकते हो। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अगर आपके पास डीमैट अकाउंट नहीं है तो आप बिल्कुल फ्री में हमारे अंडर में डीमैट अकाउंट भी ओपन कर सकते हो, उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अब चलते हैं जो Intraday के Stocks हैं उनके ऊपर। तो जो सबसे पहले नंबर का स्टॉक हमने चुना है वो है सीजी पावर। अब आपको मैं बता देना चाहता हूं कि मार्केट है वो वोलाटाइल है, ठीक है, क्या है, वोलाटाइल है। तो अगर आपको बहुत यहाँ पे अच्छे तरीके से आता है Intraday करना तो ही आप काम कीजिए, अदरवाइज आप छोड़ सकते हो। और लेवल के अकॉर्डिंग हमारे जो यहाँ पे आ, आ, काम है, काम करते हैं Stocks, तो ही आपको काम करना है, अदरवाइज यहाँ पे एक दो दिन काफी वोलेटिलिटी रह सकती है, तो आप मार्केट के अंदर काम ना करो तो बेहतर होगा, ठीक है। बहुत अच्छे ज्यादा यहाँ पे Stocks हैं मार्केट के अंदर नहीं है अभी, क्योंकि वोलेटिलिटी हो रही है, प्रॉफिट बुकिंग कभी भी Intraday के अंदर स्विंग कर सकती है। तो यहाँ पे जो हैं अच्छे Stocks हैं वो मैं आपके सामने रख रहा हूं। तो आप देख सकते हो कि सीजी पावर है वो यहां से अपसाइड के अंदर गया था, डाउन साइड के अंदर आया है, इसी एरिया से सपोर्ट लेकर के वापस रिवर्सल का काम कर रहा है। तो इसके अंदर ऊपर के अंदर 762 का लेवल निकलता है तो आप एंट्री कीजिएगा, 769 पहला टारगेट बनेगा, 776 सेकंड टारगेट बनेगा। स्टॉप लॉस आपको यहाँ पे 775 के ऊपर लगा के रखना है। तो ये हमारा यहाँ पे फर्स्ट नंबर का स्टॉक हो गया। इसके बाद भी जो सेकंड नंबर का स्टॉक है वो हमारा है यहाँ पे M N M, Mahindra and Mahindra. इसके अंदर भी आप देखोगे तो यहाँ पे एक चैनल क्रिएट किया था, उसके बाद में ये अपसाइड में गया, नीचे आया था और इसके अंदर यहाँ से रिवर्सल दिख रहा है, काफी अच्छा मार्केट गिरा हुआ था लेकिन इसके अंदर थोड़ा सा रिवर्सल दिख रहा है, तो इसके अंदर भी अपसाइड के अंदर मोमेंटम आ सकता है। तो thirty six, thirty, three thousand six, three thousand sixty seven के ऊपर निकलता है तो आप एंट्री कीजिएगा, 3090 पहला टारगेट बनेगा एंड थ्री, थर्टी वन जीरो nine, ठीक है, ये हमारा सेकंड टारगेट बनेगा। स्टॉप लॉस आपको 3048 के ऊपर लगा के रखना है। तो ये हमारा यहाँ पे सेकंड नंबर का स्टॉक हो गया। इसके बाद में जो थर्ड नंबर का स्टॉक है वो है पतंजलि फूड्स, ठीक है। पतंजलि फूड्स के अंदर भी आप देखोगे तो यहाँ पे ये एक जो रेजिस्टेंस एरिया था उसका ब्रेकआउट किया था, उसके बाद में यहाँ पे इसने एक प्राइस वाइज करेक्शन कंप्लीट कर लिया, तो इसके अंदर एक बाउंस आ सकता है, टाइम वाइज करेक्शन करेगा। तो यहाँ पे हैमर कैंडल बनाया, तो जैसे ही हैमर का हाई निकलेगा जो कि 1641 के ऊपर निकलेगा तो आप एंट्री कीजिएगा। 1656 यहाँ पे पहला टारगेट बनेगा, 1666 सेकंड टारगेट बनेगा। स्टॉप लॉस आपको 1625 के ऊपर लगा के रखना है। तो ये हमारा यहाँ पे थर्ड नंबर का स्टॉक हो गया। इसके बाद में जो यहाँ पे फोर्थ नंबर का स्टॉक है वो हमारा है ग्रीन पैनल। ग्रीन पैनल इंडस्ट्रीज के अंदर भी आप देखोगे तो यहाँ पे एक काफी अच्छा अप ट्रेंड चल रहा है और यहाँ पे अपसाइड में जाने के बाद में इसने कंसोलिडेशन किया है। मार्केट की गिरावट हो रही थी उसके अंदर यहाँ पे ये गिरा लेकिन पूरा रिकवर कर गया है। तो डे हाई निकलेगा तो इसके अंदर जो मोमेंटम है वो कंटिन्यू रह सकता है। 391 के ऊपर निकले तो आप एंट्री कीजिएगा। 395 एंड 397 ये दो टारगेट होंगे। स्टॉप लॉस आपको यहाँ पे 388 के ऊपर लगा के रखना है। तो ये हमारा यहाँ पे फोर्थ नंबर का स्टॉक हो गया। इसके बाद में जो लास्ट नंबर का स्टॉक है वो है इन्फी। इन्फी के अंदर भी आप देख सकते हो कि जो IT sector है वो यहाँ पे गिरावट नहीं दिखा रहा है, वो यहाँ पे रुका हुआ है या उसके अंदर थोड़ी अच्छी खासी चाल आ रही है। इन्फी में आप देखोगे तो यहाँ पे ये जो एक चैनल क्रिएट कर रखा है, इस चैनल का यहाँ पे लगभग ब्रेकआउट हो रखा है, तो इसके अंदर मोमेंटम है वो अपसाइड का आ सकता है। तो nineteen hundred, 1940 के ऊपर निकले तो आप एंट्री कीजिएगा। 1955 पहला टारगेट बनेगा, 1965 सेकंड टारगेट बनेगा। स्टॉप लॉस आपको यहाँ पे 1925 के ऊपर लगा के रखना है। तो इस वीडियो के अंदर हमने यहाँ पे बेस्ट 5 Intraday Trading के Stocks हैं वो डिस्कस किए हैं। आशा करता हूं वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और डीमैट अकाउंट आपके पास नहीं है तो आप बिल्कुल फ्री में हमारे अंडर में डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हो। उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.